Hello everyone, easy physics by nk channel पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। चैप्टर नंबर 17 का आज अपन दूसरा वीडियो पढ़ने वाले हैं और इसमें आज अपन एक ऐसा टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसमें से बोर्ड परीक्षा में आपको केवल एक लाइन का आंसर लिखने वाला प्रश्न मिलेगा और एक नंबर का प्रश्न आपको मिलने वाला, ना एक से कम ना और एक से ज्यादा। ठीक है, तो आज का वीडियो अगर आप बहुत ढंग से पढ़ते हैं तो आपका एक नंबर मैं 100% तैयार करवा दूंगा। चलिए, आज का टॉपिक कहता है कि विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम क्या है। आपने ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स में विद्युत क्षेत्र अलग से पढ़ लिया, चुंबकीय क्षेत्र अलग से पढ़ लिया। अब ये विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम क्या बला है? देखिए कि जब कोई इलेक्ट्रॉन या आवेशित पार्टिकल त्वरित गति करता है, त्वरित गति का मतलब एक नियत वेग से नहीं, त्वरित वेग से, या तो उसका वेग धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा हो या फिर डिक्रीज हो रहा हो, तो वो विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्सर्जित करता है। और ये जो विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं ये आ, केवल अपने को जो सूर्य से आने वाला प्रकाश है जिसमें अपन चीजों को देख सकते हैं वही प्रकाश नहीं है। विद्युत चुंबकीय तरंगे क्या है अपन विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। यदि वीडियो को आप एंड तक पढ़ते हैं तो मैं आपको एक एक कहानी है वो क्लियर कर दूंगा। सूर्य से आने वाला जो प्रकाश है इसको आप देखते हैं, आप फील करते हैं, अपन हमेशा कहते हैं कि ये सफेद रंग का होता है। देखिए, ये सूर्य से आने वाले प्रकाश का एक कुछ हिस्सा है जो आपको वस्तुओं को देखने में सहायक है। इसके अलावा भी और भी बहुत सारी विद्युत चुंबकीय तरंगें सूर्य के प्रकाश के साथ आ रही हैं जो हमें ना तो दिखाई देती हैं और ना ही देखने में सहायक हैं, लेकिन बहुत सारे दूसरे कार्यों के लिए उपयोगी हैं। जैसे आप लोगों ने इतना तो जरूर सुना होगा, छोटा तो छोटा सा पोर्शन छोटी कक्षाओं में सुना होगा कि सूर्य से आने वाले प्रकाश में पराबैंगनी किरणें होती हैं, ठीक है, और वो पराबैंगनी किरणें जो होती हैं वो शरीर के लिए बहुत नुकसानदायक होती हैं। आपने ये भी पढ़ा होगा कि आ, जो अपना वायुमंडल है इसमें तीसरे नंबर पे जो ओजोन मंडल आता है उसमें धीरे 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 एक छेद बढ़ रहा है जिससे जो कि सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करता है, ठीक है। और वो जो छेद है वो जैसे जैसे बढ़ेगा तो सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणें हमारे तक पहुंचेंगी और हमें नुकसान पहुंचाएंगी। पढ़ा होगा ना ये सब चीजें। तो वो जो पराबैंगनी किरणें हैं वो आपको दिखाई नहीं देती हैं, वो देखने में सहायक नहीं है। इसी प्रकार की और भी बहुत सारी तरंगें हैं वो निकलती हैं। तो ये जो सूर्य से आने वाले प्रकाश की कह लीजिए या फिर त्वरित इलेक्ट्रॉन से निकलने वाली तरंगे कह लीजिए, इनको जब अपन कम लैम्डा से ज्यादा लैम्डा की तरफ धीरे धीरे बढ़ते हुए लैम्डा के क्रम में अगर इनको अपन रख लेते हैं तो वो जो तरंगों का एक क्रम बनेगा उसे अपन विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम कहते हैं।
यानी विद्युत चुंबकीय तरंगों को उनके तरंग दैर्ध्य के एक क्रम में रखना, चाहे तो आप उनको बढ़ते क्रम में रख लें या फिर घटते क्रम में लिख लें, लेकिन बीच में ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए। अवरोही या आरोही तरंग दैर्ध्य के क्रम में आप उन सभी पराबैंग, उन सभी विद्युत चुंबकीय तरंगों को रखेंगे तो इसे अपन विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम कहते हैं। बहुत छोटी सी डेफिनेशन है, बहुत इजी है, रटने की कतई आवश्यकता नहीं है, आप इसको समझें और आप उसको लिखें। आगे चलते हैं। अब अपन बात करते हैं कि ये जो तरंगे हैं वो कौन-कौन सी हैं। इससे पिछले वाले वीडियो में एक जगह मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन सी तरंगे हैं जिन्हें अपन विद्युत चुंबकीय तरंगे कहते हैं। तो उन सभी तरंगों को अपन घटते या बढ़ते तरंग दैर्ध्य के क्रम में पढ़ेंगे, एक-एक करके अपन सबको तैयार करने वाले हैं। बोर्ड परीक्षा में प्रश्न यहां से कैसे आएगा उसकी भी अपन चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको उन सभी विद्युत चुंबकीय तरंगों के नाम बता देता हूं। गामा, एक्स किरणें, पराबैंगनी किरणें, दृश्य प्रकाश, अवरक्त प्रकाश, माइक्रोवेव तरंगें या माइक्रो तरंगें और रेडियो तरंगें। इनके अलावा एक ऑब्जेक्टिव प्रश्न आता है कि निम्न में से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंगें नहीं हैं, और उनमें जनरली अल्फा किरणें, बीटा किरणें का भी नाम लिख दिया जाता है। चूंकि अपन जानते हैं कि गामा किरणें हैं वो विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं, तो अल्फा कणों के और बीटा कणों के चलने से जो तरंग बनेगी वो पराबैंग, वो विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है। विद्युत चुंबकीय तरंगों की श्रेणी में केवल वही तरंगे आ रही हैं जिनको आज अपन अध्याय कर, अध्ययन करने वाले हैं। सबसे पहले नंबर पे आती है आपके पास गामा किरणें। देखिए, इनकी जो वैज्ञानिक जिन्होंने इनकी खोज करी और कौन सी सन में इनका आविष्कार हुआ, कब इनकी खोज हुई, ये दो चीजें अपने को अपने नॉलेज के लिए पढ़ना चाहिए। जब आप ट्वेल्थ क्लास के बाद में आगे साइंस पढ़ेंगे तब यहां से प्रश्न पूछे जाने की कुछ संभावना रहती है। ट्वेल्थ क्लास के बोर्ड परीक्षा में यहां से संभावना नहीं रहती है। बहुत कम कभी कभार किसी एक तरंग के खोजकर्ता की या वैज्ञानिक का नाम पूछ लेता, बाकी संभावना बहुत कम है। कैसे प्रश्न आएंगे वो मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो गामा किरणें जो हैं वो बैक्यूरल और क्यूरी ने खोज करी थी। आपने नाभिकीय भौतिकी का चैप्टर पढ़ा है। नाभिकीय भौतिकी चैप्टर नंबर पंद्रह में आपको याद भी होगा कि बहुत सारा पोर्शन है वो इस साल सिलेबस में से हटा दिया गया है, जिसमें रेडियो एक्टिवता है, अर्धायु काल है, माध्य आयु काल है, रदरफोर्ड सोडी का नियम है। तो वो सारा पोर्शन जो हटाया है वो अगर नहीं हटाया होता तो गामा किरणों के बारे में आप बहुत अच्छे से पढ़ लेते। तो एक बैक्यूरल और क्यूरी दोनों ने मिलकर के गामा किरणों की खोज करी थी लगभग अठारह सौ छियानवे ईस्वी के आसपास। अब आप थोड़ा सा अपने लेवल को भी विकसित करें कि यार अठारह सौ छियानवे कब था, कितने साल हो गए, ऐसे फील करें इन चीजों को, फिर आपको ज्यादा रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और याद तो करना ही नहीं है, ये जो सन है, ईयर है, इनको आपको कभी याद करना ही नहीं है।
ओके, तो ये गामा किरणें होगी। इसके बाद में अपन बात करते हैं कि गामा किरणों के स्रोत क्या-क्या हैं। ये जनरली जरूर पूछा जाने वाला प्रश्न है। आपसे तीन तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि ये जो किरणें हैं इनका स्रोत क्या है, इनको उत्पन्न कैसे किया जा सकता है, नंबर एक पॉइंट। दूसरा, इनका उपयोग कहाँ किया जाता है, या फिर कोई एक फील्ड आपको दे देता है कि इस फील्ड में कौन सी तरंगों का उपयोग किया जाता है। सबकी चर्चा करने वाले हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि अपना जो रिमोट होता है टीवी का या फिर एयर कंडीशन का, तो एयर कंडीशनर का इनका जो रिमोट होता है उसके आगे एक रेड कलर की बत्ती जलती है, एक लाइट जलती है। तो उस लाइट में से कुछ ना कुछ रेज तो निकल रही होंगी, तरंगे तो निकल रही होंगी जिसी, जिसकी वजह से वो कंट्रोल हो रहा है। तो वो कौन सी तरंगे हैं, उन तरंगों का नाम पूछ लिया जाता है। रिमोट कंट्रोल में कौन सी तरंगे उपयोग में ली जाती हैं। तो इस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। आप वीडियो के एंड तक बने रहेंगे, निश्चित रूप से आपको क्लियर हो जाएगा। तो स्रोत क्या है, गामा किरणों का स्रोत क्या है? प्राकृतिक और रे, कृत्रिम रेडियो एक्टिव पदार्थ। जो रेडियो एक्टिव पदार्थ होते हैं उनसे गामा किरणें निकलती रहती हैं। कोई भी, अब रेडियो एक्टिव पदार्थ दो तरह के होते हैं, एक तो नेचुरल और दूसरे कृत्रिम, जिनको मनुष्य द्वारा तैयार किए जाते हैं। तो ये स्रोत आप लोगों को यहां पर इनका याद होना चाहिए। अब बात करते हैं गामा किरणों की विशेषताएं। देखिए गामा किरणों की विशेषता क्या है कि ये बहुत ऊर्जा युक्त होते हैं, इनकी एनर्जी बहुत ज्यादा होती है। ये समझ लीजिए कि गामा किरणें जो हैं वो सबसे ज्यादा पावरफुल एनर्जी की किरणें हैं और इनमें बहुत उच्च भेदन क्षमता होती है। भेदन क्षमता का मतलब है पार कर जाना। और मैं आपको बताऊं कि गामा किरणों की भेदन क्षमता इतनी तेज होती है, इतनी अधिक होती है कि 30 सेंटीमीटर मोटी लोहे की प्लेट, चादर कह लीजिए आप, 30 सेंटीमीटर, सोच के देखिए कितना होता है 30 सेंटीमीटर, 30 सेंटीमीटर मोटी चादर को पार कर जाती हैं गामा किरणें, इतनी ज्यादा इनके अंदर एनर्जी होती है। तो सबसे ज्यादा इनमें भेदन क्षमता पाई जाती है। ये बात अपने को फील करने लायक है। इसके बाद में यहां से एक टॉपिक पूछा जाता है कि इन किरणों का संसूचन कैसे किया जाता है। देखिए संसूचन का मतलब है कि पहचान कैसे की जाती है कि ये गामा किरणें यहाँ पे आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। तो संसूचन का जो क्वेश्चन है वो भी कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। हालांकि मैंने यहाँ पर नहीं लिखा है, मैं आपको इसके बारे में लिख करके बता दूंगा। तो संसूचन का अर्थ है कि कहां पर इन किरणों को प्राप्त किया जा सकता है। तो यहाँ पे मैंने लिखा है कि ये जो किरणें होती हैं ये फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करती हैं। ये संसूचन के टॉपिक में आपको लिखना है। यानी जब फोटोग्राफिक प्लेट, आज के ज़माने में तो डिजिटल फोटोग्राफी हो गई, पुराने ज़माने में आप लोगों को याद होगा, फिर आप अपने बड़े बुजुर्गों से पूछ भी सकते हैं कि जो कैमरा होता था उसके अंदर एक रोल डाला जाता था और उस रोल के अंदर एक नेगेटिव तैयार करके दिया जाता था। उस नेगेटिव के आधार पर आप कभी भी उसी फोटो की कॉपीज है वो निकलवा सकते हैं।
तो वो जो कैमरा की रोल होती है उसको ये किरणें हैं वो इफेक्ट कर देती थी, यानी इसको खराब कर देती थी, डैमेज कर देती थी। इसलिए गामा किरणें हैं उनको अपन संसूचन करने के लिए ये लिखने वाले हैं। इसके बाद में अपन बात करते हैं कि इन किरणों के जो उपयोग हैं वो कहाँ होते हैं। तो इसमें इसका जो सबसे पहला उपयोग है वो ये है कि कैंसर और ट्यूमर रोग जो होते हैं उनके निदान करने में गामा किरणों का उपयोग किया जाता है। आप लोगों ने सुना भी होगा कि जो कैंसर के या कहीं पर शरीर में गांठ हो जाती है तो उनको लेज़र के द्वारा ख़त्म किया जाता है, जलाया जाता है, तो वहाँ पर गामा किरणों का उपयोग किया जाता है। हालांकि इसके साथ साथ और भी बहुत सारी तरंगों का उपयोग इसी फील्ड के अंदर किया जाता है, लेकिन ये भी एक इसका मुख्य उपयोग है। नंबर दो की बात करते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है गामा किरणों का जो उपयोग है, क्योंकि बाकी बाकी उपयोग जो हैं उनकी जगह तो आप दूसरी किरणें भी यूज में ले सकते हैं, लेकिन गामा किरणों का जो सबसे महत्वपूर्ण उपयोग है, जनरली जो बोर्ड परीक्षा के अंदर पूछा जाता है वो ये कि खाद्य पदार्थों को अधिक समय तक सुरक्षित रखने में जो कोल्ड स्टोरेज होते हैं, आप लोगों ने देखा होगा कि जब किसी भी फ्रूट की या सब्जी की जब सीजन चली जाती है, ठीक है, और उसके बाद में ऑफ सीजन में भी वो फ्रूट्स हैं वो आप लोगों के अवेलेबल हो जाते हैं, तो सीजन के टाइम में उनको किसी स्टोरेज में, फूड स्टोरेज के अंदर रख दिया जाता है और वहां पर जो गामा किरणें वगैरह होती हैं वो छोड़ी जाती हैं, जिससे वो लंबे समय तक हैं वो खराब नहीं होते हैं। ठीक है, इसके बाद में है नाभिकीय अभिक्रियाओं में जो नाभिकीय अभिक्रियाएं होती हैं, यानी नाभिक के बारे में जानकारी प्राप्त करने में, और भी बहुत सारे फील्ड है, नाभिक के बारे में रिसर्च करने में, तो वहां पर भी गामा किरणों का उपयोग किया जाता है। ये हो जाता है आपका नाभिक के बारे में जानकारी करने में। तो कुल मिलाकर के इस तरह से आप लोगों को ये उपयोग लिखने, और ये जो सेकंड नंबर का उपयोग है वो इसका सबसे महत्वपूर्ण यूज है। ठीक है, तो गामा किरणों के बारे में केवल इतनी चीजें पूछी जा सकती हैं। हर एक किरण के बारे में यही पैटर्न रहेगा। इनकी खोज किसने करी थी ये आपको पढ़ना है, ये याद करना है, कब हुई थी ये याद करने की आवश्यकता नहीं है, इनके मुख्य स्रोत क्या हैं, इनको संसूचित कैसे किया जाता है, पहचान कैसे की जाती है, और इनके उपयोग क्या-क्या हैं। देखिए, ना तो आप लोगों को इनका लैम्डा याद करना है कि इनका तरंग दैर्ध्य कितना से कितना होता है, ना आपको इनकी फ्रीक्वेंसी याद करनी है, लेकिन इतना हम जानते हैं कि जिसका लैम्डा सबसे ज्यादा होता है उसकी फ्रीक्वेंसी सबसे कम होती है, और गामा किरणें जो हैं वो सबसे कम तरंग दैर्ध्य की होती हैं। तो जब इनका वेवलेंथ है, लैम्डा है, वो जब जब सबसे कम है तो फ्रीक्वेंसी 100% इनकी सबसे ज्यादा होने वाली है। तो केवल आप लोगों को आवृत्ति के घटते क्रम में या फिर आवृत्ति के बढ़ते क्रम में परीक्षा में लिखवा सकता है सीक्वेंस, पर्टिकुलर वैल्यू इनकी कभी नहीं पूछी जाती है। ठीक है, तो आप सबसे पहले याद कर लें कि गामा किरणें हैं, इनका लैम्डा जो है, वेवलेंथ जो है वो सबसे कम होता है। चलिए फटाफट स्क्रीन को पॉज करके और गामा किरणों तक की कहानी लिख लें, उसके बाद में अपन आगे चलते हैं।
इसके बाद में नंबर दो पे आती हैं अपनी एक्स किरणें, एक्स रेज इसे अपन कहते हैं, ठीक है। एक्स रेज का उपयोग तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को बताने की जरूरत है, आपने हजार जगह पढ़ा होगा, एक्सरे करवाओ, जब शरीर में कहीं फ्रैक्चर हो जाता है तो एक्सरे करवाओ, डॉक्टर भी लिख करके देता है एक्स रेज। और कई कई शहरों में तो एक्स रेज गली भी गलियां भी होती हैं, जैसे बड़े शहर होते हैं ना, वहाँ पे पर्टिकुलर एक ऐसा ऐसी गली होती है, स्ट्रीट होती है, जहाँ पर केवल एक्सरेज की मशीनें लगी होती हैं। तो एक्सरेज की जो खोज है वो रोंजन ने की थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जनरल साइंस का क्वेश्चन है, जीके का क्वेश्चन है ये। एक्सरेज की खोज है वो किसने की थी? रोंजन ने। कब की थी? सन 1895, यानी गामा किरणें और एक्स किरणें हैं उनकी खोज लगभग एक ही समय में हुई थी, ठीक है। इसके बाद में आता है कि इनका स्रोत क्या है, एक्स किरणें हैं वो उत्पन्न कैसे की जाती हैं। तो अत्यधिक ऊर्जा की कैथोड किरणों को, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, एक्सरेज की जो मशीन होती है वहां पर भी तो एक्सरेज उत्पन्न की जाती है ना, तो वो जो एक्सरेज होती हैं वो बॉडी के अंदर से जब उसको ट्रांसमिट करती हैं, पार करती हैं बॉडी को, तो जो ज़्यादा डेंसिटी के पार्ट्स होते हैं, ज़्यादा घनत्व के पार्ट होते हैं, जैसे हड्डियां होती हैं, तो उनको वो पार नहीं कर पाती हैं। और अगर हड्डियों के बीच में कहीं क्रैक होता है तो उनके बीच वाले एरिया को वो पार कर जाती है, जिससे वो एक्सरेज का जो प्रिंट आउट होता है उसके ऊपर दिखाई देता है। तो अब बात आती है कि एक्सरेज जो होती हैं वो उत्पन्न कैसे की जाती है। बहुत ध्यान से सुनना कि अत्यधिक ऊर्जा, अधिक ऊर्जा की कैथोड किरणें होती हैं। कैथोड किरणों को उच्च गलनांक के धातु के लक्ष्य से रोकने पर, यानी बहुत ही ज्यादा गलनांक, यानी जो आसानी से पिघल नहीं सकता, ऐसे धातु के ऊपर जब कैथोड किरणों को डाला जाता है और जब कैथोड किरणें उस धातु की सतह से टकराती हैं, दैट टाइम एक्सरेज उत्पन्न होती है। तो एक्सरेज की उत्पत्ति का जो स्रोत है वो अपने यहाँ पे लिखा है, सोर्स जो है वो अपने यहाँ पे लिखा है, ये आप लोगों को याद करना होगा। इसके बाद में बात करते हैं अपन एक्सरेज के उपयोग क्या क्या है। तो निसंदेह है उपयोग तो आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। चलिए अध्ययन करते हैं। चिकित्सा में हड्डी टूटने पर उसकी पहचान करने में, नंबर दो कैंसर के रोग और त्वचा के रोगों के निदान में, इसके बाद में इंजीनियरिंग में, देखिए इंजीनियरिंग वगैरह में कैसे यूज किया जाता है। आप लोगों ने कक्षा 11 में पढ़ा होगा कि जो अपना घरों में अपन जो छत डालते समय गर्डर बनाते हैं, गाटर जिसे अपन अपने लैंग्वेज में कहते हैं, तो उनकी जब टेस्टिंग की जाती है कि इनकी क्षमता कितनी है, क्या ये अपनी क्षमता की अपनी आवश्यकता के अनुसार है या नहीं है। इसी प्रकार से इंजीनियरिंग में और जब बहुत सारे शोध किए जाते हैं तो वहां पर एक्सरेज का उपयोग किया जाता है। वैज्ञानिक शोधों के अंदर एक्सरेज का उपयोग किया जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज आप लोगों ने सुना होगा कि कई बार जब फॉरेन कंट्रीज से कोई आदमी आता है तो वो गोल्ड वगैरह और ऐसे बहुत इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, उनको अपनी बॉडी में ऑपरेशन के द्वारा छुपा लेता है, ठीक है, अपने बॉडी के किसी पार्ट के अंदर उनको दबा लेता है। तो फिर जब वो एयरपोर्ट के ऊपर आते हैं तो उनको जब एक्सरेज की मशीन के अंदर से निकाला जाता है, वो जो वो वो मशीन एक्सरेज की नहीं है जो आप लोगों ने जनरली देखा होगा गेट के ऊपर लगी होती है, ठीक है, वो मशीन नहीं है। उसके लिए तो अपन अलग से पहले पढ़ चुके हैं, कुंडली वाले चैप्टर में अपन पढ़ चुके हैं।
तो धातु संसूचक मेटल डिटेक्टर कहते हैं उसे। तो चोरों के द्वारा अपने शरीर में छिपाई गई बहुमूल्य या वस्तुओं का पता लगाने के लिए एक्सरेज का उपयोग किया जाता है। तो ये कुल मिलाकर के जनरल सा क्वेश्चन है। तो एक्सरेज का जो उपयोग है उसमें मुख्य रूप से अपन नंबर एक का जो टॉपिक है वही लिखते हैं। इनकी उत्पत्ति का स्रोत आप लोगों को पता होना चाहिए और एक्सरेज की खोज है वो किसने की थी, बस इतना सा। अब आप स्क्रीन को पॉज करके और ये भी लिख लीजिए। उम्मीद करता हूं कि आप सबको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। परीक्षा में क्वेश्चन की दृष्टि से केवल तीन तरह के प्रश्न आप तैयार करें। नंबर एक पर आप इनके खोजकर्ता का नाम याद करें। नंबर दो पे आप इनका उत्पत्ति का स्रोत क्या है मुख्य रूप से याद करें। संसूचक कैसे किया जाता है, तो ये भी फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभावित करते हैं, संसूचक के अंदर वो हो जाएगा। और नंबर सबसे लास्ट में इनका उपयोग कहाँ किया जाता है, तो इनके उपयोग है वो आपसे हंड्रेड परसेंट एक उपयोग तो पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद में नंबर तीन पे आती है पराबैंगनी किरणें। सबसे पहले कौन सी किरणें पढ़ी आपने? गामा किरणें। उनका जो लैम्डा होता है वो सबसे कम होता है, तो उनसे थोड़ा सा ज्यादा तरंग दैर्ध्य किनका हुआ? एक्स रेज का। और एक्स रेज से थोड़ा सा ज्यादा तरंग दैर्ध्य किसका होगा? पराबैंगनी किरणों का, ठीक है। तो पराबैंगनी किरणें जो हैं इनकी खोज किसने की थी? रिटर ने। कब की थी? 1801 में। अब थोड़ा सा याद करें, देखिए गामा किरणों की खोज कब हुई थी? 1896 में। उसके बाद में एक्सरेज की खोज उससे एक साल पहले अठारह में, और पराबैंगनी किरणों की खोज है वो 1801 में हुई थी, रीटर ने की थी। सन याद करना जरूरी नहीं है, लेकिन थोड़ा सा आपको आइडिया लगना चाहिए, अच्छा लगता है पढ़ने में। इसके बाद में अगला प्रश्न अपना ये है कि इनके उत्पत्ति के स्रोत क्या क्या हैं। पराबैंगनी किरणें जो हैं इनको उत्पन्न कैसे किया जा सकता है। तो इनके उत्पत्ति के स्रोत में तो एक तो अपन ने पहले वीडियो के स्टार्टिंग में ही चर्चा कर ली थी कि सूर्य से आने वाला जो प्रकाश होता है उसके साथ में कुछ पराबैंगनी किरणें भी होती हैं। तो एक तो सूर्य से प्राप्त विकिरण के अंदर भी होता है, और एक क्वार्ट्ज से बने लैंप से, यानी क्वार्ट्ज जो है वो एक विशेष प्रकार का कांच होता है, उससे बना हुआ जो लैंप होता है उसमें से भी पराबैंगनी किरणें हैं वो निकलती हैं, ठीक है। तो ये इनके उत्पत्ति के स्रोत हैं, मुख्य रूप से आप लोगों को पढ़ने होंगे। इसके बाद में बात करते हैं इनके उपयोग की। पराबैंगनी किरणों का जो उपयोग है ये भी यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण है, खाद्य पदार्थों के संरक्षण में। संरक्षण खाद्य पदार्थों का, जैसे अपन ने गामा किरणों की बात करी थी कि कोल्ड स्टोरेज के अंदर इनका उपयोग किया जाता है। तो जब कभी भी ऐसा प्रश्न आ जाए कि खाद्य पदार्थों के संरक्षण में कौन सी किरणों का या विकिरणों का या तरंगों का उपयोग किया जाता है, दैट टाइम आप दोनों लिखेंगे आंसर। आप लिखेंगे गामा किरणें भी और आप लिखेंगे पराबैंगनी किरणें भी, क्योंकि इसके अंदर दोनों का यूज किया जा सकता है। बीच में आप या शब्द लगा देंगे अथवा लिख सकते हैं, तो गामा किरणें या फिर पराबैंगनी किरणें, दोनों में से किसी का एक उपयोग किया जाता है।
इसके बाद में है अंगुली के चिन्ह आदि की जांच करने में। अंगुली की चिन्ह की यदि अपन बात करें तो आ, कुछ आप ऐसे समझिए कि इलेक्शन वगैरह जब होते हैं, चुनाव वगैरह जब होते हैं, तो उनकी जो वोटर्स होते हैं उनकी अंगुली के ऊपर एक स्याही लगाई जाती है, ठीक है। तो उनकी पहचान करने में कि कितने समय पुरानी है या कोई मामला जब उलझता है तब इनका उपयोग किया जाता है। इसके बाद में अनेक रोगों में कीटाणुओं के नाश करने में, कई प्रकार के ऐसे रोग होते हैं जिनके जो बैक्टीरियाज होते हैं उनको नष्ट करने में भी पराबैंगनी किरणों का उपयोग किया जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट ये है सर्जिकल उपकरणों की सफाई करने में, जो ऑपरेशन करने वाले जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ओटी के अंदर, ऑपरेशन थिएटर के अंदर जो इंस्ट्रूमेंट यूज किए जाते हैं, उनको ऐसा नहीं है कि पानी से या साबुन से धोया जाता है, उनको विशेष प्रकार की किरणों के, यानी कौन सी किरणों से, पराबैंगनी किरणों से उन्हें क्लीन किया जाता है, तब जाकर के वो हंड्रेड परसेंट क्लीन हो पाते हैं। आणविक संरचना में, अणु की संरचना के बारे में जानकारी प्राप्त करने में, और सबसे इंपॉर्टेंट है खनिज सैंपल की जांच करने में, खनिज पदार्थ जो होते हैं उनके सैंपल की जांच करने में, इन सब में पराबैंगनी किरणों का उपयोग किया जाता है। तो I hope आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। जब इसमें से प्रश्न पूछा जाएगा तो आप लोगों को क्या-क्या आंसर देना है। ये तीन तरह के प्रश्न हैं, ये आपसे जनरली पूछे जा सकते हैं, खाद्य पदार्थों के संरक्षण में, सर्जिकल उपकरणों की सफाई में और खनिज सैंपल की जांच करने में कौन सी किरणों का उपयोग, तीनों में से कोई एक लिखेगा और इसका, इस, इस यूज के लिए कौन सी किरणों का उपयोग किया जाता है, तब आपको पराबैंगनी किरणों का नाम लिखना है। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको प्रश्न अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आगे चलते हैं। इसके बाद में नंबर चार पे आता है। देखिए मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूंगा यहाँ पर कि सूर्य से आने वाला जो श्वेत प्रकाश होता है, जनरली अपन जानते हैं कि उसमें सात रंगों का कॉम्बिनेशन होता है, जिसका क्रम अपन विबजियोर लिखते हैं, V I B G Y O R. तो we for violet होता है यानी बैंगनी होता है और आर फॉर रेड होता है। तो इनके तरंग दैर्ध्य की अगर अपन बात करें तो सबसे ज्यादा तरंग दैर्ध्य किसका होगा? रेड कलर का होगा ना। सबसे कम किसका होगा? पर बैंगनी कलर का होगा ना। तो बैंगनी कलर का जो लैम्डा कम है उसके नजदीक वाली किरणें जो हैं उनको पराबैंगनी कहा जाता है। मेरी बात समझ में आ रही है? और रेड कलर का लैम्डा सबसे ज्यादा होता है, तो लाल रंग के बाद यानी इससे ज्यादा तरंग दैर्ध्य, लाल रंग से ज्यादा तरंग दैर्ध्य की जो किरणें होंगी उन्हें अवरक्त किरणें कहा जाता है। रक्त का कलर कैसा होता है? लाल होता है, तो लाल रंग के बाद की बात समझ में आ रही है। तो वो जो दृश्य प्रकाश होगा, सूर्य से आने वाले प्रकाश जिसकी वजह से अपन देख पाते हैं, जिसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, चार हजार एंगस्ट्रॉम से लेकर के आठ हजार एंगस्ट्रॉम तक होती है, तो उससे कम लैम्डा का प्रकाश आपको याद रखना। जनरली यहां से कंफ्यूजन होता है कि दृश्य प्रकाश के अवरक्त किरणें और पराबैंगनी किरणें आसपास तो हैं, लेकिन कौन सा किस तरफ है। तो सिंपल से है, पराबैंगनी किरणें जो होंगी वो बैंगनी कलर के पास में होंगी, अवरक्त किरणें होंगी वो लाल कलर के पास में होंगी। लाल कलर का लैम्डा सबसे ज्यादा होता है तो इससे ज्यादा होगा, पराबैंगनी किरणों का लैम्डा होता है वो सबसे कम होता है तो इससे कम आ, बैंगनी कलर की जो किरणें होती हैं दृश्य प्रकाश में, उनका लैम्डा सबसे कम होता है, तो पराबैंगनी उसके नजदीक आएंगी। तो पराबैंगनी किरणों के बाद में आपके सामने आता है दृश्य प्रकाश। क्लियर है? तो पराबैंगनी किरणों से दृश्य प्रकाश का जो लैम्डा होता है वो ज्यादा होता है। कितना होता है याद करने की जरूरत नहीं है। पढ़ते हैं इनकी खोज किसने की थी। तो इनकी खोज 1666 में न्यूटन ने की थी। बहुत पहले 1666 में न्यूटन ने की थी। और आपने पढ़ा भी होगा कि न्यूटन का कणिका सिद्धांत, न्यूटन ने कहा था कि ये जो दृश्य प्रकाश है वो कणों के रूप में आपतित होता है। इनका जो लैम्डा है वो 4000 एंगस्ट्रॉम से लेकर के 7000 एंगस्ट्रॉम तक होता है। चार हजार में तीन जीरो लगेंगे तो वो दस की पावर माइनस दस को रिड्यूस करेंगे तो यहाँ पे दस की पावर माइनस सात लग जाता है। इसके बाद में अपन बात करते हैं इनके स्रोत की, कहाँ से उत्पन्न की जाती हैं। तो एक तो सूर्य का जो प्रकाश होता है, एक बल्ब का प्रकाश होता है और एक सोडियम लैंप जो होती है। जनरली जहां कहीं से भी जिस किसी भी प्रकाश की वजह से आप देख सकते हैं वो सब दृश्य प्रकाश के स्रोत हैं। उपयोग की बात करें तो इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, अपने आसपास की वस्तुओं को देखने के लिए दृश्य प्रकाश का उपयोग किया जाता है, केवल इतना सा। तो इस प्रश्न के लिए जो इंपॉर्टेंस है, बाकी ये दोनों चीजें तो नॉर्मल है, इनकी खोज किसने करी थी दृश्य प्रकाश की, वो इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाता है। तो नंबर चार पे अपने दृश्य प्रकाश पढ़ लिया। अब आप मेरे को बताओ, पराबैंगनी किरणों के बाद में मैंने आपको दृश्य प्रकाश बताया है। दृश्य प्रकाश में सबसे ज्यादा जो तरंग दैर्ध्य होता है वो लाल रंग का होता है। तो अब इससे ज्यादा अपन क्योंकि तरंग दैर्ध्य के बढ़ते क्रम में जा रहे हैं, गामा किरणें थी, फिर एक्स किरणें थी, फिर पराबैंगनी किरणें थी, फिर दृश्य प्रकाश था, और अब इससे ज्यादा तरंग दैर्ध्य किसका होने वाला है? दृश्य प्रकाश में लाल रंग, और लाल रंग के बाद में अवरक्त किरणें जो होंगी, तो अवरक्त किरणें जो होती हैं उनका जो लैम्डा होता है वो दृश्य प्रकाश से ज्यादा होता है। बात करते हैं इनकी खोज किसने की थी, तो इनकी खोज है वो हर्शेल ने, हर्शेल नाम के एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने अवरक्त किरणों की खोज करी थी और इन, इन्होंने सन 1800 के अंदर करी थी। बात क्लियर है? तो आपको इनमें हर्शेल को नाम का जो है उसको याद रखना है। बात करते हैं इनका स्रोत क्या है। प्रत्येक गर्म वस्तु अवरक्त विकिरणें उत्सर्जित करती है। कोई भी गर्म वस्तु, कोई भी गर्म वस्तु जब किरणें निकलेगी, उससे हीट निकलेगी, तो वो अवरक्त किरणों के रूप में निकलती है। क्लियर है? हालांकि उससे आपको कुछ दिखाई नहीं देता है, लेकिन उनका जो लैम्डा होता है वो दृश्य प्रकाश से ज्यादा होता है। तो उत्पत्ति का जो स्रोत है वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बन जाता है कि प्रत्येक गर्म वस्तु जो है वो अवरक्त किरणें हैं वो उत्सर्जित करती है। अब यहां पर मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूंगा। देखिए, इसके उपयोग की बात करते हैं अपन, तो इसके उपयोग में रोगी की सिकाई करने में वही भाग, मतलब सभी प्रकार की तरंगों का यूज किया जाता है। आ, कैंसर के रोगों के इलाज में जो, और गांठ को आ, निकालने में, जलाने में, तो जनरली ये उपयोग आपको हर जगह मिलेगा। उपग्रह को सोलर सेल से विद्युत ऊर्जा प्रदान करने में, जो सैटेलाइट्स अंतरिक्ष में छोड़े जाते हैं उन उपग्रहों के अंदर कोई ना कोई एनर्जी का सोर्स तो होता होगा ना, जो उनको उनके अपने कक्षीय चाल कक्ष, कक्षा के अंदर लगातार गति करवा रहा है, तो वो एनर्जी वो इसी अवरक्त विकिरणों के द्वारा प्राप्त होती है। रात्रि में फोटोग्राफी करने में, नाइट के समय जब फोटोग्राफी की जाती है तो अलग-अलग कलर्स की जो लाइटें यूज की जाती हैं तो उनके अंदर अवरक्त किरणें हैं वो उत्सर्जित होती हैं। कोहरे में सफेद संकेत आदान प्रदान में, देखिए जब कोहरा हो जाता, बहुत घना कोहरा होता, जब आपको कुछ दिखाई नहीं देता है, that time इन किरणों का उपयोग करके और जो सिग्नल्स हैं वो भेजे जाते हैं। इसके बाद में अगला उपयोग है ग्रीन हाउस में पौधों को गर्म रखने में। ग्रीन हाउस जो होते हैं, जो ग्रीन कलर की चटाई लगा करके, चादर लगा करके रखे जाते हैं, उनमें पौधों को गर्म रखने के लिए, उनको हीट देने के लिए अवरक्त किरणों का उपयोग किया जाता है। बस इतना ही है। तो ये अवरक्त किरणों के उपयोग हैं। हर्शेल नाम के वैज्ञानिक ने इनकी खोज करी थी। उत्पत्ति का स्रोत प्रत्येक गर्म वस्तु है वो अवरक्त किरणें उत्सर्जित करता है और ये इनके उपयोग हैं। तो ये पांच प्रकार की तरंगे हैं वो यहाँ पे अपनी कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद में मैं आप लोगों को एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने वाला हूं, ठीक है। मैं आपको वापस टॉपिक नंबर तीन यानी पराबैंगनी किरणों में लेकर के चलूंगा। वहां पे एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसका अध्ययन करते हैं। चलिए मैं आपको बताऊं कि क्या आपने कभी सोचा है कि जो चमगादड़ होते हैं, ठीक है, वो चमगादड़ कौन से चमगादड़? वही चमगादड़ जो कोरोना का मुख्य स्रोत रहा है। चाइना के अंदर जो चमगादड़ का सूप पिया जाता था, ऐसा माना जा रहा है, और वहां से कोरोना का जो बैक्टीरिया था वो निकल करके आया था। तो जो चमगादड़ होते हैं वो रात के समय उड़ते हैं और दिन में बैठे रहते हैं, क्योंकि दिन में उनको दिखाई नहीं देता है। तो बेसिकली वहां पर उनके पीछे क्या लॉजिक क्या है, तो मैं आपको बताऊं कि चमगादड़ के शरीर के अंदर से अल्ट्रावायलेट पराबैंगनी किरणें निकलती हैं, नेचुरल सिस्टम है। वो पराबैंगनी किरणें जाकर के सामने से किसी ऑब्जेक्ट से टकराती हैं, जैसे कोई दीवार आ रही है तो उसे टकराती हैं और टकरा करके वापस उनकी बॉडी के द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती हैं, आइडेंटिफाई कर ली जाती है, पहचान कर ली जाती है। तो उनको अपनी स्पीड के द्वारा ये पता चल जाता है कि इतनी दूरी के ऊपर सामने कोई ऑब्जेक्ट है जिसको अपन पार करके नहीं जा सकते। तो आप लोगों ने अंधेरे में देखा होगा कि चमगादड़ जब बहुत तेज दौड़ता हुआ आ रहा है तो किसी दीवार से टकराने से पहले ही एरोप्लेन की तरह मोड़ टर्न ले लेता है। बात समझ में आ रही है? और इसी चमगादड़ को देख करके ही रडार का जो रडार होता है ना, जो शिप्स में या एरोप्लेन्स में लगा होता है, तो उसकी जो खोज का जो एक आइडिया था वो यहीं से आया था। तो मैं आप लोगों को इंटरेस्टिंग फैक्ट ये बताने वाला हूं कि वो जो चमगादड़ होते हैं उनके शरीर से जो पराबैंगनी किरणें निकलती हैं वो किसी ऑब्जेक्ट से टकराती हैं। तो फिर हमारे गांव के जो बच्चे ना, हमारे गांव के जो बच्चे, उन लोगों ने तो उन चमगादड़ को पकड़ने का आविष्कार भी कर लिया। देखिए कैसे, मैं तो कहता हूं कि उनको नोबेल प्राइज मिलना चाहिए। तो अब उनके दिमाग में ये बात आ गई कि यार ये चमगादड़ है वो दीवार से टकराता है, टकराने से पहले उसको कुछ पता चल जाता है और वो वापस मुड़ जाता है, तो इसको पकड़ा कैसे जाए। तो उन लोगों ने क्या किया कि जो कांटेदार झाड़ियां होती हैं, है ना, कांटेदार झाड़ियां होती है, उनकी लकड़ी ली, जिसमें बहुत सारे कांटे होते हैं, और जब चमगादड़ सामने से उड़ के आता है तो बेसिकली उसको दिखाई तो देता ही नहीं है, और उससे शरीर से निकलने वाली जो किरणें होती हैं वो तो किसी एक परमानेंट और रेगुलर ऑब्जेक्ट से टकरा करके वापस आती हैं, क्योंकि झाड़ीनुमा आकृति होगी उसमें से तो वो किरणें जो हैं पराबैंगनी किरणें वो क्रॉस कर जाती हैं, तो उसको पता ही नहीं चलता। तो फिर वो क्या करते हैं, उस झाड़ी की जो लकड़ी होती है उससे उस चमगादड़ को जब मारते हैं तो उसको दिखाई कुछ देता नहीं और वो पकड़ने में आ जाता। तो मतलब आप सोचिए कि किस तरीके से कितना बड़ा इनोवेशन है कि वो जो किरणें हैं वो दीवार से टकराने पर या बड़े ऑब्जेक्ट से टकराने पर उनको पता चल जाता है। तो उसी सिद्धांत से इन सभी चीजों की खोज हुई है। और सबसे इंपॉर्टेंट मैं आप लोगों को यहाँ पे इसका जो उपयोग है वो बता, तो आपने सुना भी होगा कि जो चिकित्सा के क्षेत्र में जब सोनोग्राफी करवाई जाती है तो सोनोग्राफी का जो नाम होता है वो अल्ट्रासाउंड होता है, ठीक है। तो अल्ट्रासाउंड जो नाम है वहां से अगर आप इसको याद रखने का प्रयास करें तो अल्ट्रा वायलेट और अल्ट्रासाउंड जो है वो यहाँ पे थोड़ा सा याद किया जा सकता है। तो पराबैंगनी जो किरणें होती हैं उनका उपयोग है वो अल्ट्रासाउंड में किया जाता है, ठीक है। तो ये इसका एक सबसे महत्वपूर्ण उपयोग है, वो भी अपने को यहाँ पे याद रखना चाहिए था। चलिए अब अपन आगे चलते हैं। एक अपने ये जो पांचवा टॉपिक पढ़ा था अवरक्त किरणें, इन अवरक्त किरणों के साथ में भी मैं एक टॉपिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो जोड़ना चाहूंगा कि जो आपका रिमोट होता है, ठीक है, उस रिमोट के अंदर निकलने वाली जो तरंगे होती हैं वो भी आपकी अवरक्त तरंगे होती हैं। जनरली यहाँ से ये प्रश्न पूछा जाता है। अब इसको याद अपन कैसे रखें, तो आप कुछ ऐसे याद रख सकते हैं कि रिमोट के अंदर आगे जो बत्ती लगी होती है जो रेड कलर की होती है और उसमें से निकलने वाली तरंगे हैं वो भी ऑब्वियसली हो सकता है कि रेड कलर की जैसी हो, हालांकि वो दिखाई नहीं देती हैं। तो रेड कलर की जो बत्ती लगी होती है तो आप उससे उस शब्द को पकड़ने का प्रयास कर सकते हैं कि अवरक्त जो किरणें होती हैं वो रिमोट के अंदर यूज की जाती हैं। क्लियर है। इसके बाद में अपन आगे चलते हैं और अपना नंबर छह पे आता है माइक्रो तरंगे। माइक्रो तरंगे होती हैं, इन्हें सूक्ष्म तरंगे भी कहा जाता है। माइक्रो का मतलब होता है सूक्ष्म। इनकी खोज है वो हर्ट्ज ने की थी सन अठारह सौ अट्ठासी के अंदर। इनका स्रोत क्या है? स्फुरलिंग विसर्जन में। स्फुरलिंग विसर्जन का मतलब है कि जब एक तरफ कैथोड और एक तरफ एनोड होता है और उनके बीच में जब निर्वात क्रिएट कर दिया जाता है और जब कैथोड और एनोड को एक हाई वोल्टेज के ऊपर जोड़ा जाता है तो उनके बीच में चमक उत्पन्न होती है जिसे अपन स्फुरलिंग विसर्जन कहते हैं, मैग्नेट्रॉन वाल्व के द्वारा। तो ये दोनों आपको इनके जो स्रोत हैं वो याद करने होंगे। उपयोग कहाँ किया जाता है? माइक्रो तरंगों का रडार में और दूरसंचार में। रडार जो होता है उसमें माइक्रो तरंगों का उपयोग किया जाता है। और सबसे इंपॉर्टेंट देखिए, एक साल मैं आपको बताता हूं कि जो माइक्रोवेव ओवन होता है ना, जो किचन में रखा जाता है, जनरली आप लोगों ने फास्ट फूड वाले की दुकान के ऊपर देखा होगा, एक टीवी के जैसा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें अपन कुछ चीजें रखते हैं और बटन दबाने पर वो गर्म हो जाती हैं, ठीक है। तो जनरली ये किचन में यूज होने वाला इंस्ट्रूमेंट है, इसका नाम माइक्रोवेव ओवन है। माइक्रोवेव सूक्ष्म तरंगे, ठीक है। तो इसके अंदर यूज होने वाली जो तरंगे हैं वो सूक्ष्म तरंगे होती हैं। तो एक बार बोर्ड एग्जाम में प्रश्न पूछा गया कि माइक्रोवेव ओवन में कौन सी तरंगों का उपयोग किया जाता है, बताओ। अब ऐसे प्रश्न भी बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो आपको आइडिया निकालना चाहिए था। अब जिसको पता है कि तरंगें यूज होती हैं वो तो माइक्रोवेव से निकाल लेगा। अब किसी को यही पता नहीं कि वेव का अर्थ ही तरंग होता है, तरंग को इंग्लिश में वेव कहते हैं, तो बड़ी विचित्र स्थिति हो जाती है। तो माइक्रोवेव ओवन होता है, उसमें भी माइक्रोवेव्स या सूक्ष्म तरंगे हैं, उनका उपयोग किया जाता है। नोट यहाँ पे जनरली कई बार एक नोट पूछा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने देखा भी होगा कि माइक्रोवेव ओवन जो होता है उसमें मिट्टी से बने हुए या फिर कांच से बने हुए, स्पेशल कांच से बने हुए जो बर्तन होते हैं उन्हीं का उपयोग किया जाता है। आप वहां पर स्टील से, लोहे से या धातु से बने हुए जो बर्तन होते हैं वो अपन यूज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि धातु से बने हुए जो बर्तन होते हैं ना वो हीट को ऑब्जर्व कर लेते हैं, अवशोषित कर लेते हैं, इसलिए वहां पर मिट्टी से बने हुए या कांच से बने हुए बर्तनों का उपयोग किया जाता है। आप लोगों ने कभी गर्म दूध या गर्म चाय पी होगी, आप सोच के देखिए कि जब आप मिट्टी से बने हुए किसी कप में पीते हैं तो वो जो गर्म चीज है वो आपके होठों को नहीं लगती है, लेकिन अगर वही आप स्टील से बने हुए गिलास के द्वारा उस गर्म चीज को पीते हैं तो आपके मुंह में वो चाय जाने से पहले आपके होठ जल जाएंगे। यानी वो जो गर्म चीजें हैं वो ऊर्जा का अवशोषण कर लेती हैं, लेकिन ये चीजें ऊर्जा का अवशोषण नहीं करती हैं। तो ये इसके पीछे का बेसिक लॉजिक है, तो ये आप लोगों को तैयार करना चाहिए। स्क्रीन को पॉज करके लिख ले, आगे चलते हैं। इसके बाद में विद्युत चुंबकीय तरंगों के स्पेक्ट्रम की श्रृंखला में अंतिम टॉपिक अपने सामने आता है और वो है आपका रेडियो तरंगें। रेडियो तरंगे हैं, ये सबसे ज्यादा लैम्डा की तरंगे हैं, इनमें फ्रीक्वेंसी है वो सबसे कम होती है। इनकी खोज है वो मार्कोनी ने की थी सन अठारह सौ पिचानवे के अंदर, ठीक है। रेडियो की खोज भी मार्कोनी ने की थी, रेडियो तरंगों की, क्योंकि रेडियो तरंगों की खोज हुई तभी तो रेडियो का आविष्कार हुआ। चलिए अब अपन बात करते हैं कि इनकी जो लैम्डा होती है वो अपने को पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग है। रेडियो तरंगों की जो लैम्डा होती है, तरंग दैर्ध्य होती है, वो 0.3 मीटर यानी लगभग एक मीटर का तीसरा हिस्सा, समझ में आ रहा है, एक मीटर का तीसरा हिस्सा, इतना लैम्डा से लेकर के छह सौ सिक्स हंड्रेड मीटर तक का लैम्डा होता है। यानी जब ये एक बार ऐसे, एक बार ऐसे चल करके और एक वेवलेंथ जब कंप्लीट करेगी ऐसे चल करके ऐसे, तो लगभग 600 मीटर क्रॉस कर जाता है। तो इनका जो लैम्डा होता है वो बहुत ज्यादा होता है, इसलिए अपने को ये पढ़ना चाहिए। इसके बाद में इनका स्रोत क्या है, चालकों में उच्च आवृत्ति की एसी से, यानी चालक पदार्थ जो होती हैं, धातु जो होती हैं, उनमें यदि आप बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंसी की प्रत्यावर्ती धारा प्रवाहित करते हैं, एसी का मतलब है अल्टरनेटिंग करंट, प्रत्यावर्ती धारा जब आप इसके अंदर प्रवाहित करते हैं तो वहां पर रेडियो तरंगें क्रिएट होती हैं। संसूचक के लिए क्या कर सकते हैं, रेडियो के अंदर आप लोगों ने कभी रेडियो को ट्यून किया है? रेडियो को, रेडियो के ऊपर जो बटन होता है उसको जब अपन घुमाते हैं तो सामने एक लाल कलर का सिग्नल जो होता है उसको आप संकेतांक कह सकते हैं, वो भी आगे आगे मूव करता है और उसके नीचे एक स्केल लगी होती है जिसके ऊपर फ्रीक्वेंसी लिखी होती है। तो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी के ऊपर जब वो पहुंचता है तो किसी रेडियो स्टेशन के सिग्नल हैं वो उससे मैच हो जाते हैं और वो चलने लगता है। तो संसूचक का मतलब है रेडियो अभिग्राही में अनुनादी परिपथ के द्वारा, तो वो जो रेडियो का सर्किट है उसके द्वारा इसे रिसीव किया जाता है। उपयोग क्या है? रडार और उपग्रह संचार में इसका उपयोग किया जाता है, टीवी प्रसारण के अंदर इसका उपयोग किया जाता है, टेलीफोन संचार के अंदर भी इसका उपयोग किया जाता है। तो इस तरीके से ये बेसिक से लॉजिक है। तो यहाँ पे आपसे ये पूछा जा सकता है कि सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य की तरंगे हैं वो कौन सी तरंगे होती हैं। तो इन सब तरंगों को आप तरंग दैर्ध्य के बढ़ते क्रम में अपन ने पढ़ा है, तो बढ़ते क्रम में आप एक बार इसके नीचे लिख लें और अच्छे से इनके तैयार कर लें। I hope आज का टॉपिक आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। इसको आप बहुत अच्छे से तैयार करेंगे तो आपको पूरा का पूरा जो टॉपिक है वो क्लियर हो जाएगा और इससे संबंधित बोर्ड परीक्षा में जो प्रश्न आते हैं वो भी आपको तैयार हो जाएंगे। अब इसके बाद में मैं आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर एक बहुत इमेज दिखाने वाला हूं। उस इमेज को आप एक बार वीडियो की स्क्रीन को पॉज कर लेना और पॉज करके आप उसका अच्छे से अध्ययन कर लेना। वो एक टेबल है, उस टेबल के अंदर सारी जितनी भी कहानी आपने अभी पढ़ी है उनका संक्षिप्त रूप लिखने का प्रयास किया गया है। लेकिन पढ़ना आपको ये वाला जो अभी आप लोगों ने लिखा है, क्योंकि इसमें अपन ने विस्तार पूर्वक लिखा है। ठीक है, चलिए आज की क्लास में इतना ही। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज आप इसे लाइक करें और अधिक से अधिक अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.